नवस्कार सस्रीकाल जय जोहार आप देख रहे हैं जी एन भारत जन जन तक कोरोना की डरावनी रफ्तार जारखन में पिछले 24 घंटे में 8 लोगों की मौत सेंट्रल उनिवरस्टी में 43 लोग मिले संक्रमित जारखन सेंट्रल उनिवस्टी में एक साथ 43 लोग संक्रमित मिले हैं इसमें उनिवस्टी केमपस में रह रहे हैं स्टुदेंट्स, स्टाफ और उनके परिजन भी शामिल हैं प्रशासन की बड़ी लापरवाही यहां सामने आई है, कोरोना का सेंपल देने के बाद यहां के संक्रमित 90 प्रतिशत से जादा लोग उनिवस्टी छोड़ कर निकल गए हैं, यानि वे पॉजिटिव होने के बाद भी ट्रेवल किये हैं इंसिडेंट कमांडर विजय हेमराज खालकों ने बताया कि उनिवस्टी केमपस में कुल 300 सेंपल जाच के लिए लिए गए थे, इनमें रिपोर्ट में 43 लोग पॉजिटिव मिले हैं, लेकिन जब यह इसकी जाच के लिए उनिवस्टी केमपस पहुचे तो यहां मात्र 8 ल में सबसे जादा एक्टिव केस 11,445 राची में है, हाला कि राहत की बात यह है कि बीते 24 गंटे में 2,801 मरीज स्वस्थ भी हुए है, यानि ठीक हुए है लेकिन डरने वाली बात यह है कि पिछले 24 गंटे में 8 लोगों की माउथ हुई है, पिछले 24 गंटे में कोरोना संक्रमन से राज में 8 लोगों की माउथ हुई है, इसमें बोकारों का एक, ऊरवी सिंग भूमे में 3, हजारी बाग में 1, राची में 2, और सराय केला में 1 संक्र सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दवाना ना भूलें